गाजीपुर से रजट श्रीवास्तव मंदल वयूरो चीफ की खास रिपोर्ट लुख विर्की सूचना पर नशात अस्कर सहुट एक करोर दस लाग की नाजायस हेरोईंग वा सफारी गाड़ी पुलिस ने क्या बरामत रामपुर माझा थाना पुलिस वस्वाट सविलांस टीम को नशे के सौधागरों को पकड़ने में मिली काम्याबी खबर गाजीपुर जिले से है जहां पर रामपुर माझा थाना पुलिस वस्वाट सविलांस टीम को बड़ी काम्याबी मिली है बताते चले कि पुलिस अधीक्षक ओमवीर सिंग के आदेश के क्रम में अपराध एवं अपराधियों के विरूग्द चलाए जा रहे अभियान के तहट अपर पुलिस अधीक्षक नगर के कुशल निर्देशन एवं क्षेत्रा दिकारी नगर के निकट पर्यवेक्षन में प अभियुक्त राजेश सिंग यादव और फ्रंगिला यादव पुत्र स्वर्गिय सीता राम यादव निवासी ग्राम देवकली थाना रामपुर मांझा अंकिट सिंग पुत्र रविंद नाथ यादव निवासी देवकली थाना रामपुर मांझा मनोहर लाल पुत्र हीरा लाल ग्राम बिनुलिया थाना अक्लिरा जनपक जालावार राजस्थान व दुर्गलाल पुत्र फूल सिंग निवासी जिक्टिया थाना गाटोली जनपक जालावार राजस्थान है। क्या है मंदा हमारी रामपुर माजा पुलीस और सट टीम की एक सहीं कारवाई में क्योंकि एक पुक्ता सूचना थी उसके आधार पर चार अभीक्तों को में एक टाटा सफारी गाड़ी ग्रफतार किया गया और जब तलाशी ली गई तो उनके पास से भारी मात्रा में मादक पजार्त के रिकवरी हुई है जो इनके द्वारा बताए गया है कि हरोईन है और ये एक अंतर राजिये गिरोह के रूप में काम कर रहे थे इसमें जो लोग पकड़े गए हैं वो जनपत गाजीपूर और गाइस्थान के रहने वाले हैं आप लोगों को विदित होगा देड़ महीने पहले भी एक अंतर राजिये गिरोह का परदाफास हुआ था जिसमें मणीपूर के अपराधी पखड़े गए थे जो यहां पे पूरवांचल के विभिन जनपदों में इन बादिक पदार्तों की सप्लाई करते थे उनका लिंक गाजीपूर में था उस समय स्वयाटो सर्विलेंस टीम के पास थी उसी को डवलब तर रहे थे तो उसी में कल यह सफल था हमारी पुलिस को मिली है करीब 1170 ग्राम है अंतरास्टी है पाजार में इसकी कीमत एक करोर दस लाग से उपर है लगभग